तो दोस्तों, भारत सरकार CoronaVirus के खतरे को रोकने की पूरी कोशिश कर रही है, पर इसी बीच हमारे सामने एक बड़ी खबर आती है। एक बहुत सारे लोगों की मीटिंग हुई निजामुद्दीन दिल्ली के अंदर, जिसने CoronaVirus के जो खतरे हैं पूरी दुनिया के लिए उसको और भी ज़्यादा बढ़ा दिया है। आज आपके साथ डिस्कशन में लूंगा कि ये Tablighi jamaat है क्या और ये Tablighi jamaat का क्या कार्यक्रम था जिससे कोरोना का जो खतरा है वो बढ़ गया है। Hey everyone, welcome to Unacademy and I hope you are doing absolutely awesome. उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma. आप लोग मुझे Unacademy के प्लस मॉडल पर भी फॉलो कर सकते हैं, I am educator जो आप लोगों के लिए डेली करंट अफेयर्स शो लेकर आता है। बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। दोस्तों, इंडिया टुडे ग्रुप के हिसाब से किन किन लोगों ने Tablighi jamaat का इवेंट अटेंड किया था, आप अगर यहाँ पर पूरी लिस्ट देखोगे तो लगभग लगभग हर एक स्टेट से कोई ना कोई व्यक्ति आया ही था इस इवेंट को अटेंड करने। अराउंड 1900 इंडियन सिटीजन्स थे अलॉन्ग विद 300 फॉरेनर्स। मतलब अगर कैलकुलेट करोगे तो वो 2200 लोग थे जो कि यहाँ पर इस इवेंट का पार्ट बने। अब एक बड़ा सवाल आता है, जब देश के अंदर लॉकडाउन हुआ हुआ है, जब बहुत सारी स्टेट्स ने धारा 144 लगाई हुई है, जब सब लोगों को पता है कि CoronaVirus का जो इवेंट है उसको हम लोगों को रोकना है, तो हम लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग करनी है, उस पर्टिकुलर समय पर यहाँ पर एक बड़ा इवेंट हुआ कैसे? कुछ सवाल अथॉरिटीज़ के ऊपर भी उठाए जा रहे हैं कि अथॉरिटीज़ को अगर पता था तो उन्होंने रोकने की कोशिश क्यों नहीं करी। पर आज का अपना सवाल है ये जानना कि ये जो Tablighi jamaat है ये है क्या। Tablighi jamaat एक प्रोसेलिटाइजिंग मूवमेंट है। प्रोसेलिटाइजिंग का मतलब होता है कि यहाँ पर कोई भी ऐसी मूवमेंट जिसका मेन मकसद होता है लोगों को वापस अपने धर्म के बारे में बताना, अपने बिलीफ्स के बारे में बताना, उनके कॉन्सेप्ट्स के बारे में बताना और बहुत हद तक दूसरों की ओपिनियन के ऊपर अपनी ओपिनियन रखना। मेन मकसद क्या है कि जो ऑर्डिनरी मुस्लिम्स हैं उनके पास ये पहुंचते हैं, जो पुराने बिलीफ्स हैं, जो ट्रेडिशनल बिलीफ्स हैं, उसमें उनका फेथ यहाँ पर जागरूक करने की कोशिश करते हैं और उनको सिखाने की कोशिश करते हैं कि इस्लामिक लॉज में किस तरीके के रिचुअल्स हैं, ड्रेस हैं, पर्सनल बिहेवियर को कैसे कंडक्ट किया जाता है। Tablighi jamaat के, के जो लोगों की यहाँ पर मीटिंग हुई वो टोटल अगर देखें तो वो अराउंड 4000 भी बताई जा रही है कुछ न्यूज़ रिपोर्ट्स में, जिनमें से 200 को पॉजिटिव टेस्ट कर लिया गया है और सारी स्टेट्स भी काम कर रही हैं। जो मूवमेंट है ये काम क्या कर रही है, बेसिकली ये सोसाइटी के अंदर फेथ स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रही है और ये जो ग्रुप है ये सुन्नी इस्लामिक ग्रुप से यहाँ पर बिलोंग करता है।
तो इट्स अ मूवमेंट जहां पर ऑर्डिनरी मुस्लिम्स के पास पहुंचा जा रहा है, उनको पुराने रिचुअल्स के बारे में बताया जा रहा है। और इसके अगर आप लोग रूट्स देखोगे तो वो Deobandi version of Hanafi school of jurisprudence से यहाँ पर मिलती है। जो देवबंदी वर्जन है यहाँ पर, उस पर्टिकुलर वर्जन को ये बिलीव करते हैं। इसको यहाँ पर देवबंद के ही एक क्लेरिक और प्रोमिनेंट इस्लामिक स्कॉलर मौलाना मोहम्मद इलियास खांदवला ने यहाँ पर लॉन्च किया था 1927 के अंदर। कहाँ पर? मेवात के अंदर। इसकी emergence also coincided with the Hindu proselytizing movement. जब हिंदुइज्म के अंदर प्रोसेलिटाइजिंग मूवमेंट चल रही थी कि लोगों को अपने धर्म के बारे में बताना है, उसी समय पर इस सेम मूवमेंट को लॉन्च किया गया था। जो मौलाना इलियास थे, he taught at the Mazharul Uloom, जो कि सहारनपुर के अंदर है, मिड नाइनटीन ट्वेंटीज़ के अंदर। इकोनॉमिकली और एजुकेशनली बैकवर्ड मियो पीजेंट से ये बिलोंग करते थे। ज़्यादातर जो मुस्लिम्स थे who were largely practicing Hindu traditions. तो मेन चीज़ क्या है इस ग्रुप की, देखो आजकल मिक्स कल्चर है, तो यहाँ पर हम सब लोग चाहे हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, हम सब लोग एक दूसरे के कहीं ना कहीं कल्चरल टच के अंदर इन्वॉल्व हैं। ये क्या चाहते हैं? ये चाहते हैं कि अगर कोई मुस्लिम है तो वो पूरी तरीके से मुस्लिम लॉज ही फॉलो करे। तो यहाँ पर उस समय पर जो मौलाना इलियास थे, उन्होंने मियो मुस्लिम्स को वापस लाना चालू कर दिया था ट्रेडिशनल इस्लाम के अंदर। कुछ जो यंग लोग थे उन्होंने उन्होंने ट्रेन किया देवबंद के अंदर, सहारनपुर के अंदर, और फिर उन्होंने मेवात भेज दिया था, जहां पर Tablighi jamaat ने अपने अंदर एक मदरसा और एक मॉस्क को इस्टेब्लिश किया था। अब जो रीच है वो दिन पे दिन बढ़ती चली गई, मेवात के पार पहुंचने लगे। पहली तबलीगी की जो कॉन्फ्रेंस थी वो 1941 के अंदर हुई थी और उसके अंदर लगभग लगभग 25,000 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। पार्टीशन के बाद 1947 में एक पाकिस्तान के रावलपिंडी के अंदर भी इन्होंने अपना एक, आप कह सकते हो, ऑफिस खोला। Currently Bangladesh has one of the largest chapter, सबसे बड़े यहाँ पर कहाँ पे है? बांग्लादेश के अंदर है। Tablighi jamaat के सिग्निफिकेंट बेस हमें यूनाइटेड स्टेट्स और ब्रिटेन के अंदर भी देखने को मिलते हैं, which has a large Indian subcontinent diaspora. इसके साथ साथ इसकी प्रेजेंस इंडोनेशिया, मलेशिया और सिंगापुर के अंदर भी है। Tablighi jamaat छह प्रिंसिपल पे बेस्ड है। ये छह प्रिंसिपल्स क्या हैं? पहला प्रिंसिपल है यहाँ पर कलीमा। कलीमा मतलब यहाँ पर जो भी आर्टिकल ऑफ फेथ है जिसके अंदर तबलीग यहाँ पर बिलीव करते हैं that there is no god but Allah, कि अल्लाह सबसे ऊपर है और उनके अलावा कोई और भगवान नहीं है, and Prophet Muhammad is the messenger of God. वो पहला प्रिंसिपल है। दूसरा प्रिंसिपल को बोलते हैं सलात। सलात का मतलब होता है prayer five times a day, कि पांच बार दिन में नमाज पढ़नी है। तीसरा होता है यहाँ पर इल्म और धिक्र। इल्म का मतलब होता है नॉलेज और धिक्र का मतलब होता है remembrance of Allah conducted in sessions in which congregation listen to preaching of the Imam, कि इमाम की बातों को सुनना और प्रेयर्स परफॉर्म करना, कुरान को रिसाइट करना, रीड करना हदीस को।
इसके साथ साथ इनका जो फोर्थ प्रिंसिपल है वो है इकराम मुस्लिम, जिसको बोलते हैं कि जो फेलो मुस्लिम्स हैं उनको किस तरीके से ट्रीट करना है, उनको इज्जत देनी है। फिफ्थ है इखलास ए नियत, जिसका मतलब है सिंसियरिटी ऑफ इंटेंशन। और लास्ट प्रिंसिपल है दावत और तबलीग, मतलब प्रोसेलिटाइजेशन, मतलब और लोगों को भी यहाँ पर जो रियल जो ट्रेडिशनल चीज़ें हैं उनको बताना है और उनको भी उन चीज़ों के अंदर लेकर आना है। अब भाई ये गैदरिंग क्या हुई जिसकी वजह से इतना बड़ा खतरा बढ़ गया? बिटवीन 8 टू 11 AM एक गैदरिंग हुई जो कि यहाँ पर रफली 10 लोग की यहाँ पर अलग अलग ग्रुपिंग बना दिए गए थे इनकी गैदरिंग के अंदर, और हर एक ग्रुप को अपना एक लीडर चूज़ करना था, प्रेफरेबली जो इस ग्रुप का सबसे एल्डरली पर्सन था। जो ग्रुप है it is given a destination distance depending on how much money the individual have brought for this particular purpose. और 3 बजे से 5 बजे के बीच में यहाँ पर इस्लाम्स के अंदर जो जो नए लोग ऐड ऑन हुए हैं उनके साथ यहाँ पर बातचीत हुई। After sunset there is a recitation of Quran and on the life of Prophet with explanation. कोई डिफाइंड स्ट्रक्चर नहीं है इस ऑर्गेनाइजेशन का, बट यहाँ पर जो हायरार्किकल नेटवर्क चलता है वो एल्डर्स और मॉस्क के हिसाब से चलता है। Originally it used to be headed by the Amir who would preside over the Shura. शुरा क्या होती है? शुरा होती है काउंसिल, ओके, जो कोर होती है एक ऑर्गेनाइजेशन की, ओके, और डील करते थे वो सारे इंपॉर्टेंट मैटर्स थे, चाहे वो इंटरनेशनल कांग्रेशन क्यों ना हो। जब इंटरनेशनल होता है कोई कांग्रेशन उसको बोलते हैं आलमी इज्तिमा। Okay, after the death of Maulana Inamul Hasan Kandhlawi, जो थर्ड इमाम थे, the post of Amir was abolished. Alami Shura जो इंटरनेशनल एडवाइजरी काउंसिल है उसको अपॉइंट किया गया था। After the death of Maulana Kandhlawi son Zubair ul Hasan Kandhlawi 2015 के अंदर इनकी डेथ हो गई थी। जो मूवमेंट थी it has been marked by factionalism, मतलब इसके अंदर और भी फैक्शंस यहाँ पर होने लगे। ओके, इसके कैंप्स कुछ इंडिया में है, पाकिस्तान में है, बांग्लादेश में है। जो निज़ामुद्दीन कैंप है उसको हेड करते हैं मौलाना साद खंदलवी, जो कि ग्रेट ग्रैंडसन है मौलाना मोहम्मद इलियास के, और एक रिवाइवल सेक्शन है। ओके, पाकिस्तान के अंदर भी इनका एक रिवाइवल सेक्शन बेस्ड है जो कि होस्ट करता है बिगेस्ट एनुअल आलमी इज्तिमा। मैंने आपको बताया था कि ये क्या है, ये बेसिकली एक इनके एक बड़ी ग्रुपिंग है, काउंसिल है, इंटरनेशनल कांग्रेशन है जिसको ये लोग फॉर्म करते हैं। तो यहाँ पर पहले फेज़ की मीटिंग इनकी जनवरी 12 को हुई थी, फिर सेकंड फेज़ की मीटिंग जनवरी 17 को हुई थी निज़ामुद्दीन फैक्शन के साथ, और अब यहाँ पर मीटिंग हुई है। सो ये है गाइस Tablighi jamaat. इतनी ही इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए इनफ है। उम्मीद करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन से बहुत फ़ायदा होगा। आज के सेशन को ये एंड करते हैं। So love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead. Bye bye, take care.